कितना झूठ बोलेंगी आप?
बॉलीवुड को झांट फर्क नहीं पड़ता कि आप उससे कितनी नफरत करते हो। यहाँ सबसे घटिया और बढ़िया से बढ़िया मूवी भी बनती है।
क्या आप इन्हें जानती हैं? इनकी बॉडी हमें ग्रीनिच फॉरेस्ट में मिली है।
अगर आपको चाहिए best quality content crime thriller movies तो बॉलीवुड की इस बड़े से समुद्र में से हम बात करेंगे टॉप 5 बेस्ट बॉलीवुड मूवी जो सस्पेंस और थ्रिल से भरी हुई है। नंबर 5 पर है 7.0 IMDb rating के साथ 2017 में रिलीज हुई एक क्राइम ड्रामा मूवी ajji, जिसमें सस्पेंस के साथ साथ एक सच्ची रेप केस की घटना भी दिखाया गया है। और कहानी की बात करें तो कहानी एक झुग्गी झोपड़ी में रहने वाली 65 साल की बुजुर्ग महिला और उनकी पोती मंदा के इर्द गिर्द घूमती है। 9 साल की मासूम लड़की मंदा के साथ बलात्कार होने के बाद उसकी आजी इस अन्याय का बदला लेने के लिए अकेले कैसे पूरे सिस्टम से लड़ जाती है और अपनी पोती के बलात्कारी को कैसे अपने तरीके से सजा सुनाती है, जानने के लिए मूवी पूरा देखना होगा। 1 आवर 44 मिनट की यह मूवी नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है। नंबर 4 पर है 7.6 IMDb rating के साथ 2017 में रिलीज हुई एक क्राइम ड्रामा और thriller movies Raman Raghav 2.0। Movie की कहानी के बारे में बात करें तो कहानी 1960 के दौर की है, जब मुंबई का एक साइको किलर रमन अपने अंदाज में खून करता है और टोटल 9 खून होने के बाद वो खुद को पुलिस के हवाले करता है, लेकिन पुलिस वालों को उसकी बातों पर भरोसा न होने के कारण वो जेल से वापस आता है। अब इस शातिर दिमाग वाले सीरियल किलर को पुलिस कैसे पकड़ता है और सीरियल किलर ऐसे क्यों कर रहा है, ये आपको मूवी देखने के बाद पता चलेगा। नंबर 3 पर है 6.5 IMDb rating के साथ 2016 में रिलीज हुई एक mystery thriller movie the girl on the train. Movie के अंदर कहानी मीरा नाम की एक लड़की की है जो अपने पति और बच्चों को खोने के बाद एक एनीमिया जैसी बीमारी से गुजर रही है, जिसके कारण से मीरा को उसके साथ घटने वाली घटना याद नहीं रहती है। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब मीरा के लाइफ में एक महिला आती है और उनसे अच्छी खासी दोस्ती हो जाती है। लेकिन एक दिन अचानक जंगल में इस महिला की बॉडी मिलती है और इन्वेस्टिगेशन के दौरान पुलिस मीरा को अरेस्ट कर लेती है। मूवी में देखना ये होगा कि क्या सच में मीरा ने उस महिला का खून किया है या कुछ और ही ट्विस्ट निकल के आता है। मूवी आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिल जाएगा। नंबर 2 पर है 6.5 IMDb rating के साथ 2022 में रिलीज हुई एक कॉमेडी क्राइम मूवी गोविंदा नाम मेरा, जिसके अंदर कहानी दिखाई गई है गोविंदा नाम का आदमी का, जो एक छोटा मोटा डांसर होता है। गोविंदा का अपने वाइफ के साथ एक भी नहीं बनता, जिसके वजह से गोविंदा बाहर एक सुक्कू नाम की लड़की के साथ अफेयर चलाता है। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब इसकी वाइफ की हत्या हो जाती है और हत्या के जुर्म में गोविंदा और सुक्कू को पुलिस अरेस्ट कर लेती है। अब इसके वाइफ का मर्डर किसने किया है और क्यों किया, जानने के लिए मूवी पूरा देखना पड़ेगा, जो hotstar पर अवेलेबल है।
सब जानते हैं मर्डर के बारे में, पुलिस को छोड़ के।
नंबर 1 पर है 7.1 IMDb rating के साथ 2022 में रिलीज हुई एक crime Thriller movies vadh। भाई साहब क्या मूवी है, फुल दृश्यम वाली वाइब दे जाती है ये मूवी के अंदर कहानी एक मिडिल क्लास रिटायर्ड टीचर और उसके सिंपल सी वाइफ की है और बेटे की पढ़ाई और उसके करियर के लिए उन्होंने एक गुंडे से ब्याज पर पैसे उधार लिए हैं। लेकिन इनका बेटा विदेश में सेटल होने के बाद माँ बाप से एक बार कॉल तक नहीं करता है। अब उधारी लिया है तो चुकाना तो पड़ेगा। लेकिन इसी बीच हो जाती है इसके बाप से एक हत्या और थाने में जाकर सब कुछ बता भी देता है, पर फिर भी पकड़ा नहीं जाता है। अब ऐसा क्यों होता है और कहानी में इसे क्या ट्विस्ट एंड टर्न आने वाला है, जानने के लिए मूवी को नेटफ्लिक्स पर देख सकते हो। सो गाइज आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और इसी तरह के आप लोग वीडियो देखना पसंद करते हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। And thanks for watching this video.